बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली में कैसे हैं आप? तुसी ठीक हो? फेसबुक वाले तुसी किद्दां भी तुसी ठीक हो? मेरी ना बेटी मुझे कहती कि मम्मा हमारी फ्रेंड है, उसका नाक ना बिल्कुल सीधा। मैं कहा बेटा ਫੜ ਕੇ ਪੁੱਠਾ ਕਰ ਦੋ। <laughs> ਹੈਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦਾ ਨੱਕ ਫੜ ਕੇ ਮਚੋੜ ਦੋ, ਟੇਢਾ ਕਰ ਦੋ, ਜੋ ਕਰਨਾ ਕਰ ਦੋ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਇਸ ਨਾਕ ਨੇ ਨਾ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਮੇਂ ਨਾ ਅੱਤ ਮਚਾਈ ਹੋਈ। ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਹਾਂ ਨੱਕ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣਾ, ਇੱਦਾਂ ਕਰੋਗੇ ਤੇ ਸਾਡਾ ਨੱਕ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣਾ। ਇਹ ਨੱਕ ਹੀ ਬੜਾ ਭਲਵਾਨ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ, ਇਹ ਨੱਕ ਹੀ ਸਾਡਾ ਓਨਰ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਨੱਕ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣੀ, ਨੱਕ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣੀ, ਵੀ ਜਦੋਂ ਨਹੀਂ ਰਹੂਗੀ ਤੇ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਲਾਂਗੇ, ਅਸੀਂ ਲਵਾ ਲਾਂਗੇ। ਹੁਣ ਤਾਂ ਇੰਨਾ ਕੁਛ ਈਜਾਦ ਹੋਇਆ ਕਿ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਆਰਟੀਫਿਸ਼ਲ ਲੱਗ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਕਿਹੜੀ ਨੱਕ, ਕਿੱਥੇ ਦੀ ਨੱਕ ਤੇ ਕਿੱਦਾਂ ਦੀ ਨੱਕ। इससे सिर्फ हम सांस लेते हैं ਤੇ ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇੱਜ਼ਤਾਂ ਸ਼ਿੱਜ਼ਤਾਂ ਵੀ ज़ाहिर इज़्ज़त के लिए बोला जाता ना, ਸਾਡਾ ਨੱਕ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣੀ। तो ਆਪਾਂ ਲੰਬੇ ਚੌੜੀ ਗੱਲ ਚ ਨਹੀਂ ਵੜਾਂਗੇ, <laughs> ਟਾਈਮੋ ਟਾਈਮ बाहर आ जाते हैं। मैंने यहाँ रखी एक हांडी और मैंने इसमें वन टेबल स्पून डाला लहसुन अदरक का पेस्ट। अच्छा, प्याज काटने का बिल्कुल दिल नहीं कर रहा था, तो आ प्याज ते टमाटर इसकी पेस्ट है, मैं वही ਪਾ ਲਈ ਵਿੱਚ। तो इसको मैं बनाऊंगी आज, इतना मज़ेदार ब्रेकफास्ट बनने लगा है। मैं आज कीमा और साबुत डाल के अंडे बनाऊंगी, बड़े ਵਧੀਆ करके। मोटी काली मिर्च, तीन चार लौंग डाल लिए मैंने, एक दालचीनी का छोटा सा बिल्कुल छोटू सा डाल लिया टुकड़ा, और साथ में मैंने ये काली साबुत जो मिर्चें छोटी होती हैं, सात से आठ वो होंगी, वो डाल के मैंने ना इसको अच्छे से थोड़ा सा भून लेना है। तो बाबा जी उधर मेरी बेटी बना रही है क्लब सैंडविच, क्योंकि इस नाश्ते को लग जाना टाइम। तो बेटी कहती कि हमें भूख लगी हुई है, तो ਮੈਂ ਕੀ ਕੀਤਾ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੁਸੀਂ क्लब सैंडविच बनाओ तो वो खाएं। तो ये मैंने इलायची जो सब्ज़ है दो वो डाल ली हैं। इतना मज़ेदार ये कीमा अंडे बनेगा ना कि ਛੱਡ ਗੱਲਾਂ दो, <laughs> जो मेरा हमेशा से फ़िक्रा है। मैंने एक हरी मिर्च जो है ये तीखी नहीं है बाबा जी, वो इधर काट देनी है। ਕੁੱਟੀ ਪਾ ਲੋ, ਪੀਸ ਕੇ ਪਾ ਲੋ, साबत ਪਾ ਲੋ, फ्लेवर लेके आना बस। अच्छा, शिमला मिर्च मेरे पास पड़ी हुई थी, मैंने कहा ख़राब ना हो जाए, मैंने वो भी डाली, क्योंकि शिमला मिर्च डाल के कीमा बनाते हैं इतना मज़े का बनता है ना बहुत। जैसे प्याज एक लहसुन अदरक और टमाटर का टेस्ट होगा ना, ऐसे शिमला मिर्च डाली मैंने, आ, उसका टेस्ट आएगा, ठीक है। लेकिन ये शिमला मिर्च कीमा नहीं है, इसलिए मैंने इसमें डाल दी। ਪਾਣੀ ਪਾ ਲੋ, ਨਹੀਂ ਪਾਣੀ ਨਾ ਪਾਓ, ਤੁਹਾਡੀ ਮਰਜ਼ੀ। थोड़ा सा पानी का छींटा लगाया। आप लोग ना लहसुन अदरक प्याज दूसरा काट के आप डाल के मसाला बना लें कीमे के लिए। तो मैं ज़रा लौंग कहानी शॉर्ट की थी, मैं कहा चलो मुझे ना ना इतनी मेहनत करनी पड़े। आपको पता नाश्ता फिर इतना लंबा चौड़ा बन गया तो बाकी सारे कामों में सारे दिन के काम जो है ना वो रह जाते हैं जब बंदा सुबह सुबह इतना थक जाए। ज़ीरा डाला हाफ टेबल स्पून, थोड़ी सी हल्दी डाली, कुट्टा धनिया डाला इसमें। आ, मैंने यहाँ पे सारी चीज़ें इकट्ठी डाल दी हैं और आ, क्या कहते हैं गरम मसाला भी मैंने इधर ही डाल दिया है। फिर इसके बाद मैंने जो कुटी मिर्च है वो भी इसके अंदर डाल दी है। अपने अपने हिसाब से पालो। आधा किलो मेरे पास ये मटन का कीमा है और वन वन टीस्पून के हिसाब से आप सारी चीज़ें डालें ਜਿੰਨੀਆਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸੀਆਂ, ठीक है। मैंने तो टेबल स्पून यूज़ किया, लेकिन मैं आप लोगों को बता देती हूँ। है तो नमक आप लोग फिर अपना देख लें, नमक अभी मैंने ऐड नहीं किया क्योंकि मैं भूल गई हूँ, मैं बाद में भी ऐड करती हूँ। इसको ना हमने अच्छी तरह भूनना है, कोई दस बारह मिनट भूनना है। अंडे मैंने इसमें साबुत ही डालने हैं, तो मैंने यहाँ पे बॉयल कर लिए थे पहले ही कीमा बनाने से पहले बाबा जी। फिर वहाँ पे कीमा अभी भून रहा है तो बेटी ने वो जो अंडे डाले उसमें उसने डाला है मक्खन डाला, डाल के काली मिर्च और नमक ਪਾ के उसको हम उस स्टफिंग को रेडी किया। वो इसके ऊपर उसने ब्रेड के कॉर्नर्स उतार दिए, वो इसने लगा दिया इसके ऊपर। तो ये जो मेरे सिंपल से क्लब सैंडविच होते हैं घर में जो मैं बनाती हूँ वो जो है रेडी हो गए हैं। तो दोनों बेटियां माशाल्लाह अभी उठी थी, बेटे अभी उठे नहीं हैं, तो बाबा जी उनके लिए नहीं उन्होंने बनाया, तो अपने लिए बनाया। तो मैं कहा ਫੜੋ ਲੋ ਤੇ ਜਾਓ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਢਿੱਡ ਭਰੋ ਤੇ ਖਾਓ। मुझे भी तसल्ली होगी क्योंकि माँ जब खाना बना रही होती है ਤੇ ਬੱਚੇ ਆਈ ਜਾਂਦੇ ਸਾਨੂੰ ਭੁੱਖ ਲੱਗੀ ਸਾਨੂੰ ਦੇ दो, वो ना खाना बनाने में मज़ा नहीं आता, किरकिरा सा मज़ा हो जाता। अच्छा फिर वन टीस्पून ही मैंने 500 ग्राम जो मेरे पास कीमा है वो मैंने उसमें नमक वन टीस्पून ही डाला, दो बारी कहता। तो इसको अच्छी तरह भूनना है। जब ये 10 से 12 मिनट अच्छी तरह भून जाए, खुशबू आने लग जाती ਭਾਜੀ ਇਹਦੀ, तो इसमें मैंने एक गिलास पानी डाल के ना, एक कप टू फिफ्टी एम एल का, तो मैंने इसको थोड़ी सी दरमियानी सी आग थोड़ी करके रख देना है। ये इसी में गलेगा, एंड पे थोड़ा सा भूनते हैं और क्या करना है बाद में देखें। ਢੱਕਣਾ ਲਾਇਆ ਇੱਕ ਬੰਨੇ ਕੀਤਾ। अब मैं बनाऊंगी यहाँ पे बड़े मज़ेदार आज समोसा पराठा बनाऊंगी, चकोर पराठा बनाऊंगी और गोल। अच्छा तो बाबा जी इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के नमक भी डालिया, आटा गंदम का लिया, इसको गूंद लेना है। जैसे घर का आटा गूंदते हैं वैसे गूंदना है। आटा उस हांडी को चिपकने लग गया। मैं कनाली परात में आटा शुरू से नहीं गूंदती, एक मेरे को कनाली परात ही नहीं खरीदी जाती <laughs> इसलिए कि वो मैं ख़रीदना ही नहीं चाहती। मुझे आदत है बाउल में आटा गूंदने की, हांडी में आटा गूंदने की है, तो इसलिए फिर मैं वो नहीं करती और ख़रीदती नहीं हूँ। और बाबा जी डेली तो रोटी बनती नहीं, आपको पता है, दो तीन दिन के बाद रोटी बनती है, एक दिन चावल बनते हैं, पास्ता बन जाता है, बाकी ਦੂਜੀ ਤੀਜੀ डिशेस बन जाती है, वो ਤੁਹਾਨੂੰ पता है। तो इसलिए फिर मुझे कोई इतना, और मेरे बड़े अरसे से यही रूटीन है और मुझे कोई फिर इतना नहीं है इशू कि मैं कनाली परात लूँ, लेकिन शौक़ है कि वो मिट्टी की जो कनाली होती है वो हो, उसमें मैं आटा गूंदूँ, मुझे बड़ा शौक़ है उसमें गूंदने का। चलो ये शौक़ भी फिर आप ਕਦੀ पूरा ਕਰਾਂਗੇ। तो यहाँ पे कीमे का ਢੱਕਣਾ ਚੁੱਕ के कीमा भुन गया है, मैंने आज ऑयल थोड़ा ही ਪਾਇਆ इसमें, फिर अंडे मैंने डाल दिए हैं।
दो से तीन मिनट इसको मिक्स करूँगी कि थोड़ा सा टेस्ट अंडों में भी आ जाए। इतना मज़ेदार ये मैं कहती हूँ नाश्ता बनता ना कि ਛੱਡ ਗੱਲਾਂ दो। धनिया डालने, अदरक भी डालने, अदरक फिर मैं बाद में वो हांडी में निकाल के डालूँगी टेबल पे ही, और हरी मिर्चें भी डालनी है वो भी डाल के डाल के साथ पराठे बनाए, मेहमानों को यही दें आप। ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹ ਤਾਰੀਫ਼ ਕਰਨਗੇ, ਉਹ ਕਹਿਣਗੇ ਤੁਸੀਂ ਨਾਸ਼ਤਾ ਸਾਨੂੰ ਕਿੱਡਾ ਵਧੀਆ ਦਿੱਤਾ, बजाय बाज़ार के लाने के। थोड़ी सी मेहनत है, या रात को बना के रख दें, सुबह को गरम गरम अंडे डाल के पराठे बनाए, मेहमानों को नाश्ता दें, साथ दही में रखें, तो ਇੰਨਾ ਵਧੀਆ ਨਾਸ਼ਤੇ ਦਾ ਇੱਕ ਨਾ ਤੁਹਾਡਾ ਕੰਬੀਨੇਸ਼ਨ वेरी गुड रेडी हो जाएगा। <laughs> तो ये ਭਾਜੀ ਵਿੱਚ इंग्लिश भी ਅੱਜ ਕੋਟ थी। तो मैं ना फिर ये दो छोटी छोटी जो बॉल है मेरे पास उसमें निकाला, बड़ा प्यारा लगता है, ये उठा के मैं डाइनिंग में रखाऊंगी। फिर उसके बाद जो है ना मैं निकाले पेड़े। अच्छा, आज मैं समोसा की तरह का पराठा, मेरे बच्चे इसको समोसा पराठा कहते हैं, और चकोर बनाऊंगी और गोल बनाऊंगी हैं। तो और भी मेरे पास पराठे की, मैंने तो बहुत तरह के पराठे ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ बनाए, बल वाले पराठे बहुत वैरायटी में बनाए हैं। तो एक और भी पराठा बड़ा मेरा ना वो मेरे दिमाग में आया है खुद ही, मैंने वैसे कभी वो देखा नहीं, वो आने वाली रेसिपी में होगा। पराठा बीच में से कटा हुआ पराठा बनेगा और बड़ा ਵਧੀਆ करके वो बनाऊंगी। अच्छा, मेरे पास ना ये मक्खन में ना मैंने मेल्ट करके ना उसमें मैंने ना ये ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ मैदा डाल के एक स्लरी सी पहले पराठे बनाए एक डेढ़ माह पहले, वो अभी तक पड़ी हुई थी उसकी बची हुई ना, तो बाबा जी वो लेटी सी वो लेई सी वो इसके ऊपर लगा दी। फिर वो जितनी की थी अंदर लगी, ऊपर मैंने देसी घी यहाँ पे लगा दिया, गोल बना के ठप दिया, ठप के ऊपर खुश्क आटा पुख दिया, फिर यहाँ पे देसी घी लगा के फिर मैंने इसको इस तरह कर लिया। इसी तरह हम तीन कोनों वाले पराठे को समोसा पराठा मैं कहती हूँ, मेरे बच्चे कहते हैं, तो वो हम बनाएंगे। इतना मज़े का ये भी बनता है ना, आपको वही इसमें टेस्ट आएगा, क्रंची सा होगा कि जैसे ना आप बल वाला पराठा नहीं खाते, कड़कड़ करता हुआ मुंह में आता है, तो सेम ये वैसे ही बन जाएगा है। तो इस तरह करके आप लोगों ने इसको शेप दे लेनी है, ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਸ਼ੇਪ ਦੇ ਲਓ ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਂ ਦਿੱਤੀ, ਬਾਕੀ ਹੱਥ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਸਹੀ ਕਰ ਲਓ। सरकार आज ना मैं पराठा बनाते वक्त बिल्कुल भी कटिंग नहीं की, ਜਿੱਦਾਂ ਬੇਲਿਆ, ਜਿੱਦਾਂ ਘਿਓ ਲਾਇਆ, ਜਿੱਦਾਂ ਉਹਨੂੰ ਥੱਲਿਆ, ਜਿੱਦਾਂ ਜੋ ਵੀ ਕੀਤਾ, मैंने आपको सारा दिखाया भी इतनी स्टेजेस में जाके ਇਹ ਤਿੰਨ ਨੁਕਰੇ ਬਣਨਗੇ, <laughs> ਇਹ ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਨੁਕਰਾਂ ਬਣਦੀਆਂ। अच्छा, दूसरा फिर मैं वो डाल के, मैं क्या ऊपर घी डालने से पहले दूसरा रेडी कर लूँ जब तक वो फाइनल होगा। तो मैंने गोल ये बनाया, बना के ये चौरस में बनाऊंगी, बहुत तरह के बनते हैं। फिर इसमें मैं घी डालूंगी, फिर इसमें मैं खुश्क आटा लगाऊंगी। बस इसका एक ਪਾਸਾ ਚੱਕ के इधर को कर देंगे, ਦੂਜਾ ਪਾਸਾ उसके ऊपर ਮੁੱਦਾ मारेंगे, फिर साइडों को एक तरह साइड को टर्न देंगे, ਦੂਜੀ ਉਹਦੇ ਤੇ ਮੁੱਦੀ ਮਾਰ ਦਾਂਗੇ, ये चौरस बन जाएगा। ये ਕਹਾਣੀ ਇੱਥੋਂ ਹੀ ਮੁੱਕੀ, ਬਸ ਇੰਨੀ ਕੁ ਕਰਕੇ ਨਾ ਅਸੀਂ ਇੱਥੋਂ ਹੀ ਇਹ ਕਹਾਣੀ ਨੂੰ ਸਟਾਪ ਕਰ ਦੇਣਾ। फिर जो पहली कहानी चलाई हुई पहले मैंने कहा उसका तो ज़रा अंजाम देखें कि क्या हुआ है। यहाँ पे फिर मैंने लगाया देसी घी। आप ऑयल लगा लें, मक्खन लगा लें, ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਇਹਦੇ ਤੇ ਲਾ ਕੇ ਪਰਾਠਾ बनाओ, जैसे आपको अच्छा लगता है।
दोनों तरफ आप लोगों ने घी नहीं लगाना, ਨਾ ਲਾਓ, ਇੱਕ ਬੰਨੇ ਲਾ ਕੇ ਬਣਾ ਲਓ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਲਾ ਕੇ ਬਣਾ ਲਓ, ਇਹਦੀ ਰੋਟੀ ਬਣਾ ਕੇ ਉੱਤੋਂ ਚੋਪੜ ਲਓ, एज़ you like, जैसे आप लोगों को कन्वीनियंट लगता है वैसे आप लोग अपनी मर्ज़ी किया करो। ये नहीं भी यूट्यूबर ने जो चीज़ बता दी वो स्टेप बाय स्टेप ਉਦਾਂ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਫੋਲੋ ਕਰਨੀ, ਨਹੀਂ ਬਾਬਾ ਜੀ, ਤੁਹਾਡਾ ਇੱਕ ਆਪਣਾ ਵੀ ਤਰੀਕਾ, ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਤਰੀਕਾ ਵੀ ਕਰਿਆ ਕਰੋ। अच्छा, फिर दोनों तरफ इसके लगा के ना घी, मैंने अच्छी तरह इसको जो है ना वो पका लिया है, कुक कर लिया है और बड़ा मज़े का बना। अच्छा, ਦੂਜਾ ਚੁੱਕਿਆ, ਚੁੱਕ ਕੇ फिर वो डाल दिया जो चौरस मैंने ਜਿਹੜੀ ਦੂਜੀ ਕਹਾਣੀ ਛੇੜੀ ਸੀ ਨਾ, <laughs> ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਚੱਲ ਉਹਦਾ ਵੀ ਅੰਜਾਮ ਕਰੀਏ। फिर मैंने वो चौरस, अच्छा दो बच्चों ने माशाल्लाह ये खाने थे, दो ने चौरस खाने थे और मैं और इनके बाबा तो ड्यूटी पे हैं आज, वो हमारे साथ ज्वाइन नहीं करेंगे नाश्ते को, तो इसलिए बस मिलते जुलते ये सारी टाइप के बना के ना, तो मैंने उन्हें कहा कि यहाँ से ਚੁੱकें और लेते जाएं।
अस्सलाम वालेकुम, मेरा बेटा कैसा है? उठ गए माँ सदके जाए, शाबाश शाबाश। ठहर गए बाजर, ठहरो बेटे, ये थोड़ा सा ये भी बन जाए फिर सब इकट्ठे ही करेंगे। हैं माजर? हाय हाय, ये ते ते सड़ ही जाता सारा।
अच्छा, मेरा बेटा माशाल्लाह उठ के आया था, तो फिर मैंने ये भी पराठा बना लिया। वो जो तवा है ना, वो मुझे लगता है वो भी एक्सपायर हो गया है। <laughs> ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੱਲ ਦੱਸਾਂ ਕਿ ਜੋ ਹਮਾਰੇ ਪਰਾਠੇ ਖਾਣੇ ਇਹ ਨੋਨ ਸਟਿਕ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ, ਨਾ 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 ਨਾ। ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਉਹ ਨੋਨ ਸਟਿਕ ਮੈਂ ਤਵਾ ਲੈ ਕੇ ਆਈ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਬੰਦਿਓ, ਉਹਨੇ ਪਰਾਠੇ ਪਕਾ ਪਕਾ ਕੇ ਢਿੱਡ ਉੱਤੇ ਨੂੰ ਕੱਢ ਲਿਆ। <laughs> ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਖਾਂਦਾ ਤਾਂ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਚੱਲ ਪਕਾ ਪਕਾ ਕੇ ਢਿੱਡ ਵੱਡਾ ਕਰ ਲਾਂ। और ये पाकिस्तानी बड़ा ज़बरदस्त रहा।
सारी डाल लो। ये लो आई सारे पराठे उठा के लेके जाओ, रखो बिल्कुल प्रॉपर। दही भी, दही भी रखे लेके जाए।
नहीं, वहाँ क्या करते हैं वहाँ
ये भी ले जाओ, वो भी ले जाओ ना दोनों।
आप उसमें कर लो।
अच्छा, मैं बात कर रही थी कि ये पाकिस्तानी तवा है जो हमारे आम मम्मियाँ लोहे के तवे यूज़ करती हैं, तो ये बड़ा ज़बरदस्त रहा। तो बेटी मेरी कह रही थी कि मम्मा बड़ी ट्रे में ही भाइयों ने डाल के खा लिए हैं, तो जगह नहीं है वहाँ पे। वो मुझे ये बता रही थी जब मैंने उसे कहा कि ਇਹ ਸਾਰੇ ਪਰਾਠੇ ਚੁੱਕ ਕੇ ਉੱਥੇ ਲੈ ਜਾ, ਉਹ ਦੇਖੋ ਉਹ ਵੱਡੀਆਂ ਪਲੇਟਾਂ 'ਚ ਹੀ ਲੈ ਕੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਨੇ। बस क्या कहा जा सकता। फिर मैं उन्होंने डांटिया नहीं, ना कुछ कहा, क्योंकि खाते वक्त ना मैं कहती हूँ खाने की टेबल पे ਬਦਮਜ਼ਗੀ नहीं होनी चाहिए, झगड़े वाली बात नहीं होनी चाहिए। ਕੋਈ ਗੱਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਭੈੜੀ ਵੀ ਲੱਗਦੀ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰੋ ਤੇ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸੋਲਵ ਕਰ ਲਓ, ਬਾਅਦ ਚੋਂ ਡਿਸਕਸ ਕਰ ਲਓ। ਲੇਕਿਨ ਖਾਂਦੇ ਵਕਤ, ਨਾਸ਼ਤੇ ਵਕਤ, ਲੰਚ ਡਿਨਰ ਵਕਤ ਤੁਸੀਂ ਕਦੀ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਨਾ ਕਰੋ ਜਿਹੜੀ ਮੂਡ ਖਰਾਬ ਕਰੇ, ਲੜਾਈ ਵਾਲੀ ਹੋਵੇ, ਡਾਂਟਣ ਵਾਲੀ ਹੋਵੇ, ਨਹੀਂ। ਉਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਵਾਸਤੇ ਪੈਂਡਿੰਗ ਕਰ ਦਿਓ ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ 'ਚ ਸਬਰ ਨਹੀਂ ਹੈ। तो बाकी तो कोशिश करें कि आप उसको इग्नोर ही कर दें, बच्चों की बात ख़ास। अच्छा फिर बाबा जी इन्हें मैंने जितना जो जो चाहिए, बेटी को एग नहीं, छोटी को चाहिए था।
डुपर टेस्टी मुझे ये
डबल एस्टिक।
परफेक्ट।
हाँ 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 हाँ, ज़बरदस्त।
लोगों को भी।
और ये एक बाइट है, लेकिन मैं ये दाएं हाथ से खाऊंगी। बाइट मैंने अब दाएं हाथ में मोबाइल है, खाऊंगी अब मैं दाएं हाथ से। पहले मैं कर लूँ जी मोबाइल का सेटअप। ये देखे, ये एक नवाला ज़बरदस्त।
नहीं, वो मैंने मुझे दिया।
मुझे ना बहुत सारे लोग कहते ਤੁਹਾਡਾ ਪਾਣੀ ਕਿੱਥੇ ਹੁੰਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਪੀਂਦੇ। <laughs> जब हम ना टेबल पे आने लगते हैं, सबसे पहले हमने बच्चों को कहना पानी पी लें, मैंने इनके बाबा ने पानी पी लेना होता है। फिर उसके बाद पीछे इस्त्री स्टैंड पड़ा हुआ ना, वहाँ पे पानी रखा होता है हमने ज़्यादातर जग में डाल के, जिसने पीना है वो उठ के वहाँ से पी के आ जाएगा। पानी टेबल पे इसलिए नहीं रखती, बच्चे छोटे हाथ मार के गिरा देते हैं, बहुत दफ़ा ऐसे हुआ है, तो फिर इतना खलारा पड़ जाता है ना, खाने में बड़ी बदमज़गी हो जाती, इसलिए पानी मैं टेबल पे नहीं रखती, पीछे रखा होता है, जिसने पीना वहाँ से पी ले, नहीं तो ज़्यादातर पी के ही टेबल पर जाते हैं। अच्छा, फिर मैंने जी हज़ार एम जी की चाय बनाई, इलायची डाली, पत्ती डाली, चीनी डाली और फिर इसमें मैंने दूध डाला, थोड़ा पानी है और ज़्यादा दूध है, डाल के बस चाय होगी हमारी डन। तो भाजी बस चाय को हम डालेंगे कप में और जाएंगे हम ड्राइंग रूम में। वेदर बड़ा अच्छा मैं आपको दिखाती हूँ, उसको हम इंजॉय करेंगे। तो बात ये मैंने करनी थी, मैंने आज बड़ा ही, मुझे कोई पूछ रहा था कि आप जो हैं वो खाना ऑयली खाती हैं, मोटी नहीं होती हैं, क्या वजह है? देखिए खाना ऑयली ज़रूर बनता है हमारे घर में, आप देखो बिल्कुल देसी टच का खाना ज़्यादातर होता है, कभी जंक फूड भी होती है, आप लोगों को सारा पता ना मेरा। तो मोटे इसलिए नहीं होते हैं कि हमारी वॉक बड़ी होती है, हम, हम मैंने सारे घर के काम करने होते हैं, भागम दौड़, तो उसमें वो जो खाना खाया होता है वो सारा आपको पता डाइजेस्ट हो जाता है। तो नाले दूजी गल एक और भी है कि मैं खाना जब ये खाती हूँ इस तरह का हैवी एक ही वक्त खाती हूँ, यानी दो मैंने कुल खाने खाने होते हैं, एक मैंने ब्रेकफास्ट करना होता है और एक ये खाना खाना होता है। शाम को चाय पी ली, कोई फल खा लिया, हल्की फुल्की कोई चीज़। तो, तो जब आप ऐसा मेरी तरह की रूटीन होगी तो फिर कभी भी वेट जो है ना वो गेन नहीं होता।
अच्छा जी, ये मेरे बेटे का ब्लैंकेट है, काफ़ी दिनों से ना फटा हुआ है। कहना मम्मा ये फट गया है, इसको अब आप स्टिच कब लगाएंगी? तो ये देखें, ये देखें, ये बच्चे इस तरह के काम करते हैं। अब इसको मैं वेस्ट तो कर नहीं ना सकती, ज़ाहिर है नया ब्लैंकेट है। तो बच्चे जो है ना, बस आपको पता है जब रात को लेटते हैं तो वो पहले खेलते हैं, ब्लैंकेट के साथ खेलते हैं, कोई रज़ाई है उसके धागों को पकड़ के खींचते रहते हैं, तोड़ देते हैं, जैसे हम अपने बचपन में करते थे कि ਜਦੋਂ ਰਜ਼ਾਈ ਲੈਂਦੇ ਸੀ तो अम्मियों लोगों ने वो जो टांके डाले होते थे ना, गंदे जिसे कहते हैं, उन्होंने खिंच खिंच के ਅਸੀਂ तोड़ देना, वो रज़ाई सारी ऐसी उधड़ जाती थी जब तक सर्दियाँ ख़त्म होती थी। <laughs> तो बेटे ने भी अब ये देखें, बस इसको एक धागा लगा होगा, अभी एक थ्रेड इसके हाथ में आया तो उसने वो खींच के बाकी सारा भी तोड़ दिया है। तो मैं कहा चलो इसको ना अब मैं सिलाई लगाऊं और आप लोगों को भी बता देती हूँ। मैंने ना ये मोटी चाल कर लिया इस पे और इसी पे लगाऊंगी। लगाने लगी हूँ, लगती है कि नहीं, लेकिन अगर ना लगी तो फिर मैं बड़ी जो सुई है ना, गदुई सुई जिसे कहते हैं, फिर ओदे नाल आपां इन्हां नूं सीवांगे। तो अभी हम लगा के देखते हैं इसको, ये ऊपर और नीचे लगा देनी है।
फिर मैंने जी ब्लैंकेट स्टिच किया, काफ़ी दिनों से ये इसने थोड़ा सा उधेड़ा था, फिर ज़्यादा हो गया। मैं कहा ये तो कम वध जो <laughs> तो मैंने कहा चलो यहीं पे इसको कम शुरू हूँ तो पहले ही कम मकाइए, यानी ज़्यादा बढ़ जाए तो इसको मैंने सिलाई लगा दी। मैंने कहा शायद लगे ना, लेकिन सिलाई फिर इसको लगे। आप भी ये जो ब्लैंकेट है ना, ये डबल प्लाई का ब्लैंकेट है, इसकी किनारी उतरे तो आप मशीन पे सिलाई लगा सकते हो, कोई अड्डा इशू नहीं। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। Thanks for watching.